नमस्कार, मैं गार्गी पोद्दार, आपकी एंकर कोलकाता से cardio kidney metabolic connect talk show में आपका स्वागत है। हाल के समय में कार्डियो किडनी मेटाबॉलिक डिजीज बहुत बढ़ रहा है और इस विषय में आपको एजुकेट करने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है हमारे expert doctor, doctor Rajeev Gupta. Welcome to show doctor.
Thank you.
Doctor, पहले आप अपने बारे में हमें कुछ बताइए।
मैं Dr. Rajeev Gupta, Cardiologist, प्रोफेसर एवं विभागाध्यक्ष, गांधी मेडिकल कॉलेज, भोपाल, मध्य प्रदेश में कार्यरत हूँ एवं यंग पेशेंट्स में heart से होने वाली बीमारियों में विशेष मेरा इंटरेस्ट है एवं ध्यान है।
डॉक्टर, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि एक पूर्ण स्वस्थ व्यक्तियों को हार्ट अटैक आ सकते हैं?
बहुत महत्वपूर्ण और आज के परिप्रेक्ष्य में यह प्रश्न बहुत महत्व रखता है। हम देख रहे हैं कई हमारे व्यक्ति यंग लोग या तो अत्यधिक परिश्रम करते हैं या कई बार कोई कार्यक्रम में अति उत्साहित होकर नाचते हैं और सडनली उनको अरेस्ट होके मृत्यु हो जाती है। इस प्रोसेस को हम सडन कार्डियक डेथ बोलते हैं और इसमें लक्षण आने के एक मिनट के अंदर या प्रथम घंटे के अंदर मरीज की मृत्यु हो जाती है, जिसको गोल्डन आवर बोलते हैं। इसके पहले उसको लक्षण आने के पहले कभी कोई तकलीफ़ नहीं होती, heart से संबंधित छाती में दर्द नहीं होता, जबड़ों में दर्द नहीं होता एवं सांस नहीं फूलती और उसको ये अश्योरेंस हो जाता है कि मुझे heart की बीमारी नहीं है। पर हमें समझना है कि हृदय की रक्त धमनियों में या तो खून का प्रभाव होता है, खून का गाढ़ापन हो सकता है, खून के थक्के बन सकते हैं, या जो खून के कंपोनेंट हैं जिसको हम प्लेटलेट कहते हैं वो आपस में चिपक सकता है और नस को एकदम से बंद कर सकता है। वसा यदि बढ़ जाएगी तो वो इस प्रोसेस को, खून के थक्के बनने को और जल्दी से कर देगा। हृदय की धमनी कई बार अति उत्साह के कारण, कई बार क्रोध के कारण, कई बार ज़्यादा काम करने के कारण सिकुड़ सकती है और इसको हम वैसो कंस्ट्रिक्शन कहते हैं। और आप समझेंगे कि यदि धमनी सिकुड़ गई तो रक्त का प्रवाह कम हो जाएगा, रुक जाएगा और ऐसी स्थिति में heart की मसल्स को पूरा रिक्वायर्ड खून नहीं मिलेगा और उसमें इस्कीमिया हो जाएगा। इस वजह से heart की मसल इरिटेबल हो जाएगी, गति असंतुलित हो जाएगी और heart की गति बढ़ने के प्रोसेस को हम वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन कहते हैं। विद इन सेकेंड्स या विद इन मिनट अगर वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन होगा तो heart से खून का पुशिंग और बाहर जाना रुक जाएगा, दिमाग में खून नहीं जाएगा, बाकी वाइटल ऑर्गन में खून नहीं जाएगा और अनफॉर्चुनेटली मरीज की मृत्यु हो सकती है जिसका पहले कोई लक्षण नहीं था। तो आपका प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है कि किसी मरीज को तकलीफ नहीं होने के बाद भी heart के लक्षण आकर और मृत्यु हो सकती है।
डॉक्टर, एक पेशेंट को कैसे पता चलेगा कि उसका heart स्वस्थ है या नहीं?
देखिए, हमारी कार्य क्षमता जो होती है वो heart के पंपिंग पे डिपेंड करती है। इसको हम कार्डियक आउटपुट कहते हैं और यही प्रोसेस bloodpressure को जनरेट करता है। या तो जब heart कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ऊपर वाला bloodpressure जिसको सिस्टोलिक हाइपरटेंशन या bloodpressure कहते हैं और नीचे वाला डायस्टोलिक या नीचे वाला bloodpressure कहते हैं। अब यदि bloodpressure बढ़ेगा, heart की मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन कम होगा, heart के वेल्व्स जिसको कि हम अपने घर के खिड़की या दरवाजे कह सकते हैं, या बिजली की वायरिंग कमरे की जिसको हम इलेक्ट्रिकल सिस्टम कहते हैं, या फिर बाथरूम की पाइपलाइन जिसको हम कोरोनरी आर्टरी कहते हैं, कहीं भी खराबी होगी, खिड़की में, दरवाजे में, बिजली के सिस्टम में या पानी के प्रवाह में, तो या तो कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ होगी या स्ट्रक्चरल heart डिजीज़ होगी या मस्कुलर heart डिजीज़ होगी। आप समझेंगे कि इसमें सिर्फ एक महत्वपूर्ण लक्षण है सांस का फूलना, क्योंकि अगर ब्लड आगे नहीं जा रहा है तो वो पीछे इकट्ठा होगा, फेफड़ों में इकट्ठा होगा, खांसी आएगी, चलने फिरने में सांस फूलेगी, कई बार लेटने में सांस फूलेगी और उठ के बैठने में थोड़ा आराम मिल जाएगा। अगर राइट साइड में ये प्रोसेस होगा तो लीवर में सूजन आएगी, पेट में सूजन आएगी और पैर में सूजन आएगी और भूख कम लगेगी। अगर bloodpressure बढ़ रहा है तो छाती में दर्द हो सकता है या सिर में दर्द हो सकता है या अत्यधिक थकान हो सकती है। अगर गति असंतुलित होगी तो धड़कन हो सकती है और मुख्यतः सांस का फूलना, छाती में दर्द होना, धड़कन का बढ़ना या खड़े होने में चलने में अंधेरा आना heart के प्रमुख लक्षण हो सकते हैं और बीमारी की तरफ हमको ले जा सकते हैं।
डॉक्टर, मेरा अगला सवाल, हार्ट अटैक से होने वाले जो पेन, जो दर्द होता है और साधारण जो गैस्ट्रिक प्रॉब्लम से दर्द होते हैं, इनमें आप अंतर कैसे करते हैं?
बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न अगेन, हर छाती में होने वाला दर्द heart की बीमारी को इंगित नहीं करता है। छाती के आसपास जितने भी ऑर्गन्स हैं या टिश्यूज़ हैं, उनमें कोई भी बीमारी होगी तो दर्द छाती में होगा और हम इसको कई बार गफलत में heart की बीमारी मान लेते हैं। तो हमको रीअश्योर करना है कि यदि चमड़ी में कोई फोड़े फुंसी हो या हर्पीज जॉस्टर हो, हमारी हड्डी में, बोन्स में, रिब्स में कहीं फ्रैक्चर हो, हमको पीछे की गर्दन की हड्डी में स्पॉन्डिलोसिस हो, अगर हमको पेट में जलन हो रही है, एसिडिटी हो रही है, पेट का अम्ल खाने की नली में, आहार नली में आ रहा है, तो उसको रिफ्लक्स इसोफेजाइटिस कह सकते हैं, या फिर पैनक्रियाटाइटिस है। इन सभी चीज़ों से, गाल ब्लैडर की बीमारी से दर्द छाती, छाती के आसपास, कंधे में या गर्दन में हो सकता है और कोई भी कारण नहीं है कि हमको छाती के हर दर्द को हार्ट अटैक मानना है। पर मुख्यतः अगर छाती में दर्द के साथ थकान, पसीना आना, उल्टी आना, इस दर्द का जबड़े की तरफ जाना, इस दर्द का पीठ की तरफ जाना, इस दर्द का उल्टे हाथ में मीडियल साइड में अंदर की तरफ जाना और दर्द लगातार बने रहना, दर्द का खाने से संबंध नहीं होना, दर्द का चलने फिरने के कारण बढ़ जाना, heart की तरफ जाता है और हार्ट अटैक के रूप में हमको इसकी जांच करनी चाहिए, निदान करना चाहिए और परीक्षण कराना चाहिए।
Thank you doctor. Doctor, आप हमारे व्यूअर्स के लिए क्या मैसेज देंगे?
देखिए, कोई भी व्यक्ति किसी भी बीमारी को, मुख्यतः heart की बीमारी को अनुवांशिक या जेनेटिक बनाकर नहीं छोड़ना चाहिए। कई बार हम एक बहाना बना देते हैं कि हमारे परिवार में cholesterol है, हमारे परिवार में bloodpressure है, हमारे माता-पिता को diabetes है, इसलिए हमें होने की पूरी संभावना है। पर समझने की बात यह है कि अनुवांशिक बीमारी, जेनेटिक बीमारी जब भी प्रदर्शित होती हैं या मैनिफेस्ट करती हैं, जब हम उस पर एनवायरमेंटल इंटरप्ले करते हैं, जब हम उस पर कोई अत्याचार करते हैं, जब हम अपने दिनचर्या को असंतुलित नहीं रखते, तो आप समझ लें कि genetic is like a loaded gun, एक बंदूक जिसमें गोली भर दी, पर हमारी गोली जब भी चलेगी जब हम ट्रिगर चलाएंगे, और ट्रिगर चलाने के लिए हम एनवायरमेंटल इंटरप्ले करते हैं। तो genetics is like a loaded gun, it will only fire if there is an environmental interplay. अगर हम दिनचर्या स्वस्थ रखते हैं, व्यायाम करते हैं, धूम्रपान नहीं करते हैं, व्यसन नहीं करते हैं, मोटापे को कंट्रोल करते हैं, bloodpressure को कंट्रोल करते हैं, प्रॉपर मेडिटेशन करते हैं, प्रॉपर ध्यान देते हैं, योगा करते हैं, रात की नींद पूरी करते हैं और सबसे महत्वपूर्ण खुश रहते हैं, और उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण कि दूसरे को खुश रहने देते हैं। सामान्यतः आदमी स्वयं तो खुश रहता है, पर अपने सबॉर्डिनेट्स को, अपने स्टूडेंट्स को या अपने कलीग्स को खुश नहीं रहने देता, और वो ही मुख्यतः बीमारी का एक कारण है। इस सब से बचिए। धन्यवाद।
थैंक यू डॉक्टर, आपने कार्डियो किडनी मेटाबॉलिक डिजीज़ के बारे में हमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी जो कि आगे जाके हमारे व्यूअर्स के लिए बहुत यूजफुल होंगे। कार्डियो किडनी मेटाबॉलिक डिजीज़ के बारे में और जानकारी के लिए हमसे जुड़े रहिए। लॉग इन कीजिए कार्डियो किडनी मेटाबॉलिक कनेक्ट और Dil se Dil Tak healthyheart पेज में हमारे फेसबुक, यूट्यूब, ट्विटर और इंस्टाग्राम के जरिए। धन्यवाद।
धन्यवाद।